शोशल वीडियो सेंसेशन अंजली अरोडा का लगता टोरस के निशाने पर आनक यूजर्स की एक नई सी आदत बन गई है जब से अंजली अरोडा का MMS लीक हुआ है तब से वे सुर्क्यों का हिस्सा बनी हुई है लेकिन इस वार किसी और बात के चलते यूजर्स ने उनको निशाने पर लिया है दरसल हाले में अरोडा ने आईफोन 14 खरीदा है जिसकी वीडियो मशूल पैपराजी वाइरल पियानी ने अपने अकाउंसे शेयर की है वीडियो में अंजली आईफोन 14 खरीद कर वापिस जाते ही नजर आ रही है इस दुरान मौके पर मौझूद पैपराजी ने उने अपने कैमरा में कैट कर लिया अंजली अपने इस आईफोन के बार में बताते हो बहत खुश नजर आ रही है हाला कि उनकी एक खुशी शोशल मेडिया यूजर को कुछ खास रास नहीं आई और उनने अक्ट्रेस को चंपर चोल कर दिया शोशल मेडिया पर सामने इस वीडियो पर कमेंट पर लोग तरह तरह की प्रतिपियां दे रहे है एक यूजर ने तो कमेंट करते हैं कहा की चल्दी ये भी एडिके चक्कर गाटेगी तो महीं दूसरी यूजर ने कहा की MMS अच्छा शूट होगा तो महीं एक शक्ष ने ये भी लिखा की सब कच्छा बदाम का कमाल है अब अंजली का आइपोल लेना भी उनी पर भारी पड़ गया है ये शायद उनको भी नहीं पता था ऐसा लग रहा है कि जैसे एक MMS ने उनकी पूरी लाइफ ही बिगाड के रखती हो और अब जब इस कॉंट्रोवर्सी का पता अंजली अरोडा को चलेगा तो वो इस पर कैसे रियक्ट करती है इस पर भी अभी कुछ नहीं कहा जा सकता बता दे अंजली अरोडा कच्छा बदान ट्रेंड पर वीडियो बना के शोशिल वीडियो पर चट्चा में आई थी इस शोव में मनुवर संग उनकी कैमिस्ट्री लोगों को काफी पसंद आई थी इतना ही नहीं वे इस शोव के रनर अप भी रही थी इसके अलावा बीते दिनों इंटरनेट पर एक MMS लीक होने के बाद भी अंजली काफी जादों सुर्थियों में आई थी दरसल वीडियो को लेकर दावा किया जा रहा था कि इसमें नजर आ रही लड़की अंजली अरोड़ा है हाला कि अंजली ने इस दावे को खारीच करते हैं वीडियो को फेक बताया था नेकिन तब भी लोग इस वीडियो को भीयल मान रहे है और लगतार अंजली को अपने टोलिंग का शिकार बना रहे है आपकी क्या राय है अंजली और उनके आइपोन को लेकर कमेंट बॉक्स पे हमसे शेर करना ना भूले और अपने फिल्म्य अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल MDTV Entertainment धन्यवाद